नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel P for portfolio में। आज हम बात करने वाले हैं hero motocorp के बारे में। इसका पूरा Fundamental Analysis करेंगे, साथ ही साथ इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स को भी जानेंगे। आगे चार्ट्स पर कौन से लेवल्स और टारगेट्स हमें दिखाई दे सकते हैं और कौन से प्राइस पर हमें इसमें पोजीशन बनानी चाहिए उसके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए। तो चलिए बात करते हैं hero motocorp के बारे में। क्वार्टर फोर रिजल्ट्स को जानने से पहले ज़रा फ़ायदे की बात कर लेते हैं, यानी कि डिविडेंड के बारे में जान लेते हैं। तो जो डिविडेंड डिक्लेयर किया है वो है twenty five rupees पर इक्विटी शेयर का, यानी कि पर शेयर हमें twenty five rupees as a dividend मिलने वाला है, जो कि एक अच्छी बात है। अब बात करते हैं इसके क्वार्टर फोर रिजल्ट्स के बारे में। तो आप देख सकते हैं कि हम लोग देख रहे हैं स्टैंड अलोन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, जहां पर जो सारे फिगर्स दिए गए हैं वो है रुपीस इन करोड़ में। अगर बात करें इसके सेल्स के बारे में तो इस क्वार्टर में 13.23 लैक्स का सेल देखने को मिला है, जो कि था 15.41 लैक्स पिछले क्वार्टर में। पिछले साल की बात करें तो वो था 17.81 लैक्स का सेल्स। तो यहाँ पर क्लियरली हमें गिरावट देखने को मिल रही है, चाहे वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस हो या ईयर ऑन ईयर बेसिस। ऐसी स्थिति हमें टोटल इनकम में भी दिखाई देगी। टोटल इनकम जो आया है वो है 6,407 करोड़, जो कि था 7,178 करोड़ पिछले क्वार्टर में। अगर बात करें पिछले साल के बारे में तो 8,049 करोड़ की टोटल इनकम देखने को मिली थी। तो यहाँ पर भी अच्छी खासी गिरावट बनी हुई है ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस दोनों पे। अब बात करते हैं प्रॉफिट आफ्टर टैक्स के बारे में। तो जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स निकल कर आता है वो है 620 करोड़ इस क्वार्टर का, जो कि था 880 करोड़ पिछले क्वार्टर में। अगर बात करें मार्च 2019 के क्वार्टर के बारे में तो 730 करोड़ का प्रॉफिट दिखाई दिया था, यानी कि अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली है, चाहे वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस हो या ईयर ऑन ईयर बेसिस। अब बात कर लेते हैं पूरे फाइनेंशियल ईयर के बारे में। हमने बात कर लिया क्वार्टर के बारे में, अब देखते हैं पूरा साल कैसा गुजरा है। तो आप देख सकते हैं पूरे साल में जो सेल्स देखने को मिली है वो तकरीबन 64 लैक्स का सेल देखने को मिला है, जो कि था 78 लैक्स, यानी कि अच्छी खासी गिरावट देखने को मिलती है सेल्स में। अगर बात करें टोटल इनकम के बारे में तो टोटल इनकम है 29,614 करोड़, जो कि थी 34,341 करोड़ पिछले साल। तो यहाँ पर भी हमें गिरावट देखने को मिल रही है। अगर बात करें प्रॉफिट आफ्टर टैक्स के बारे में, जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स निकल कर आता है वो है 3,633 करोड़ इस फाइनेंशियल ईयर का, जो कि पिछले साल था 3,384 करोड़। तो हमने जाना कि क्वार्टर फोर रिजल्ट थोड़े बुरे आए हैं, लेकिन उतने बुरे नहीं आए हैं जितना एक्सपेक्टेड था। ड्रास्टिकल चेंज हमें देखने को नहीं मिला है। ओवरऑल तो हमें सेल्स में कम होता हुआ दिखाई दे रहा है, सेल्स का नंबर नीचे जाता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन एकदम ड्रास्टिक फॉल हमें देखने को नहीं मिला है। तो आप देख सकते हैं कि फिफ्टीन कर, फिफ्टीन लैक्स के आसपास का सेल हुआ था पिछले क्वार्टर में, उससे सडन चेंज होकर आठ या दस लाख का सेल्स नहीं देखने को मिला है, बल्कि फिर भी डिसेंट नंबर हम लोग को देखने को मिला है जो कि है थर्टीन पॉइंट टू थ्री लैक्स। तो आप देख सकते हैं कि ओवरऑल जो क्वार्टर फोर रिजल्ट्स आए हैं डिसअपॉइंटिंग जरूर है पिछले क्वार्टर से और पिछले साल से भी अगर हम कंपेयर करते हैं तो थोड़ा सा हमें डिक्लाइन देखने को मिलता है, लेकिन ओवरऑल ज़्यादा कोई डिसअपॉइंटिंग या ज़्यादा ही निराश करने वाले रिजल्ट यहाँ पर बनते हुए नहीं आए हैं। तो अब देखते हैं इसके Fundamental Analysis में क्या छुपा हुआ है, बैलेंस शीट कैसी है, इनकम स्टेटमेंट कैसा है, उसके बारे में भी जान लेते हैं। मोटो एक लार्ज कैप कंपनी है जिसका मार्केट कैप तकरीबन 48,000 करोड़ के आसपास का है। अगर बात करें इसके लास्ट ट्रेडेड प्राइस के बारे में तो वो है 2401 रुपीज़, जो कि है 4% ऊपर। अब मैं आपको वन मंथ की सिचुएशन दिखाना चाहूँगा तो वन मंथ में ये 13% ऊपर दौड़ चुका है। वन ईयर के बारे में बात करें तो 11% के नेगेटिव रिटर्न्स यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। फाइव ईयर के बारे में बात करें तो 4.15% के नेगेटिव रिटर्न्स दिखाई देते हैं। हालांकि ऑटो इंडस्ट्रीज काफ़ी नीचे हैं, उसके बावजूद इसने हमें बहुत ही ज़्यादा गिरावट नहीं दिखाई है फाइव ईयर के टाइम होराइजन में। इससे अगर हम दूसरे stocks को कंपेयर करते हैं जो कि ऑटो इंडस्ट्रीज में है, वहाँ पर हमें बहुत ही ज़्यादा ड्रास्टिक चेंज देखने को मिलता है, बहुत ही ज़्यादा तीव्र गिरावट देखने को मिलती है। वो हिसाब से फिर भी इसकी स्थिति संभली हुई दिखाई देती है। अगर बात करें इसके की मैट्रिक्स के बारे में तो पी रेशियो है 13.18, सेक्टर का पी 43.49 है, प्राइस टू बुक है 3.62, सेक्टर का प्राइस टू बुक है 2.53। डिविडेंड यील्ड यहाँ पर नहीं दिखाई दे रहा है, हालांकि twenty five rupees पर इक्विटी शेयर का डिविडेंड डिक्लेयर हुआ है, यहाँ पर अपडेट होना बाकी है। सेक्टर का डिविडेंड है 0.97%। तो हम देख सकते हैं पी रेशियो में काफ़ी सस्ता दिखाई देता है, लेकिन प्राइस टू बुक रेशियो में थोड़ा सा महंगा दिखाई देता है। लेकिन ओवरऑल ज़्यादा ओवर वैल्यूड स्टॉक इसे हम नहीं कह सकते, अपने वैल्यू के आसपास ही चल रहा है ऐसा हमें दिखाई देता है। फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में जान लेते हैं तो जो फाइनेंशियल ट्रेंड यहाँ पर दिखाई दे रहा है आप देख सकते हैं 2017 में जो रेवेन्यू था उसके बाद अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिली 2019 तक, लेकिन ड्रास्टिक चेंज देखने को मिला है 2020 में अच्छी खासी गिर गई है रेवेन्यू। प्रॉफिट के बारे में बात करें तो प्रॉफिट भी 2017 से 2018 में बढ़ा था, लेकिन उसके बाद थोड़ा सा चेंज आया और नीचे चला गया था प्रॉफिट, लेकिन 2020 में फिर से हमें बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। तो आप देख सकते हैं कि रेवेन्यू में हमें भले ही अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली है, लेकिन प्रॉफिट में थोड़ी सी हमें बढ़त देखने को मिली है, जो कि एक अच्छी बात है। तो अब देखते हैं इसके फाइनेंशियल स्टेटमेंट कैसे हैं। तो आप देख सकते हैं जो इंडस्ट्री का रेवेन्यू ग्रोथ है वो है 9.71%, जबकि hero motocorp का है 6.18%। मार्केट शेयर पिछले पाँच सालों में कम हुआ है, 46.72% से 39.68% हो गया है। इंडस्ट्री की नेट इनकम है 9.86%, जबकि hero motocorp की है 10.37%।
अब मैं आपको ग्रोथ व्यू पे कुछ दिखाना चाहूँगा। तो आप देख सकते हैं पिछले दो साल से हमें नेगेटिव यहाँ पर बहुत कुछ दिखाई देता है। टोटल रेवेन्यू इस साल में कम हो गई है, एबिटा रेशियो, पीबीआईटी, पीबीटी रेशियो में हमें गिरावट देखने को मिलती है। आप देख सकते हैं पिछले साल में भी नेट इनकम में गिरावट देखने को मिली थी, क्योंकि ओवरऑल ऑटो इंडस्ट्रीज काफ़ी ज़्यादा स्लो डाउन में आ चुका है। ऊपर से कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन की वजह से भी काफ़ी ज़्यादा गंभीर सिचुएशन बनती हुई दिखाई दे रही है। लेकिन अगर उससे पहले की हम सिचुएशन देखें तो आप देख सकते हैं अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिली है, यानी कि स्टॉक के फंडामेंटल्स अच्छे हैं, इसलिए हमें अच्छी खासी ग्रोथ भी देखने को मिली थी। लेकिन पिछले दो तीन सालों से ऑटो इंडस्ट्री में स्लो डाउन होने के कारण यहाँ पर भी हमें गिरावट दिखाई दे रही है। बैलेंस शीट के बारे में जान लेते हैं तो बैलेंस शीट पे जो डेप्ट है उसके ऊपर ध्यान देना मैं आपको आकर्षित करना चाहूँगा। तो आप देख सकते हैं टोटल लॉन्ग टर्म डेप्ट जो यहाँ पर निकल के आता है वो है 124 करोड़ का, जो भी इतना ज़्यादा डेप्ट नहीं है। आप देख सकते हैं कम ही हुआ है पिछले ओवर द फ्यू ईयर्स हमें कम होता हुआ दिखाई दे रहा है डेप्ट, जो कि एक अच्छी बात है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा अगर डेप्ट रहती है कंपनी तो उसका डिफॉल्ट होने का चांसेस बढ़ जाता है। तो यहाँ पर कोई चिंताजनक बड़ा डेप्ट हमें दिखाई नहीं दे रहा है। तो अब हम देखते हैं इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न कैसा है, उसके बारे में भी जान लेते हैं।
टोटल प्रमोटर होल्डिंग है 34.62 परसेंट, म्यूचुअल फंड के पास है तकरीबन 8 परसेंट की होल्डिंग, डीआईआईएस के पास है तकरीबन 20 परसेंट की होल्डिंग और एफआईआईएस के पास है 34.26 परसेंट की होल्डिंग, अदर पार्टीज के पास है 11.21 परसेंट की होल्डिंग। तो हमने देखा, पूरा Fundamental Analysis किया, जिससे हमें पता चलता है कि स्टॉक अपने वैल्यू के आसपास ही अवेलेबल है, पी रेशियो काफ़ी सस्ता दिखाई देता है और प्राइस टू बुक रेशियो भी ज़्यादा महंगा नहीं दिखाई दे रहा है। हमने फाइनेंशियल ट्रेंड को भी चेक किया, हमने देखा कि रेवेन्यू अच्छी खासी गिरावट दिखाई दे रही थी, लेकिन प्रॉफिट्स में थोड़ी सी बढ़त हुई थी। इससे हमें पता चलता है कि कंपनी के फंडामेंटल्स अच्छे हैं, कंपनी अच्छे से काम कर रही है। हमने देखा ओवर द पास्ट फोर या फाइव इयर्स अच्छी खासी ग्रोथ भी देखने को मिली थी कुछ फैक्टर्स में, लेकिन पिछले दो साल में हमें गिरावट देखने को ज़रूर मिली है। हमने देखा कि फाइनेंशियल ट्रेंड में रेवेन्यू और प्रॉफिट दोनों ही ज़्यादा गिरावट दिखाई नहीं दे रही है, जबकि ऑटो इंडस्ट्रीज में काफ़ी ज़्यादा स्लो डाउन चल रहा है। बहुत सारी ऐसी कंपनीज है जिसकी रेवेन्यू और प्रॉफिट बहुत ही ज़्यादा नीचे जाकर खड़ी हो गई है, लेकिन hero motocorp में ऐसी सिचुएशन अभी तक देखने को नहीं मिली है। बैलेंस शीट पे भी इतना ज़्यादा डेप्ट नहीं है, 124 करोड़ का टोटल लॉन्ग टर्म डेप्ट दिखाई दे रहा था, जो कि ज़्यादा नहीं है, चिंताजनक डेप्ट यहाँ पर दिखाई नहीं देता है। तो अब बात करते हैं चार्ट पर कैसी सिचुएशन वहाँ पर बनी हुई है, कौन से लेवल्स और टारगेट्स आगे आने वाले दिनों में हमें दिखाई दे सकते हैं, उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हम लोग चार्ट्स पर आ चुके हैं, जहां पर हमें पता चलता है कि मार्केट क्रैश से पहले ये 2500 के आसपास ट्रेड करता था, लेकिन उसके बाद अच्छी खासी गिरावट बनी हुई है और 1500 के आसपास इसने सपोर्ट लेने के बाद स्ट्रॉन्ग रिकवरी दिखाई है, अपने पुराने हाई के आसपास ये ऑलरेडी पहुंच चुका है। 2401 के आसपास इसका लास्ट रेट प्राइस है, जो कि सारे मूविंग एवरेजेस के ऊपर दिखाई देता है, चाहे वो 200 डेज का मूविंग एवरेज हो, 100 डेज का हो, 50 डेज का हो या 20 डेज का हो। तो अब जान लेते हैं इसके इंडिकेटर्स के बारे में। तो मनी फ्लो इंडेक्स का जो नंबर निकल कर आ रहा है वो है 61.6।
यानी कि अभी भी अच्छी खासी स्ट्रेंथ दिखाई देती है मनी फ्लो इंडेक्स के नंबर में। आरएसआई के बारे में बात करें तो आरएसआई की सिचुएशन भी कुछ वैसी ही दिखाई दे रही है। 63.71 का आरएसआई का नंबर है, यानी कि यहाँ पर भी अच्छी खासी स्ट्रेंथ डेमोन्स्ट्रेट होती है। बात करें एमएसीडी के बारे में तो एमएसीडी की सिचुएशन यहाँ पर क्लियर नहीं है। एमएसीडी कंफ्यूज दिखाई दे रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पर भी वो वैसा ही कंफ्यूज था, अभी भी वो वैसा ही कंफ्यूजन दिखा रहा है, लेकिन उसके बाद अच्छी तेजी देखने को मिली थी। ऐसा हो सकता है कि आगे भी हमें तेजी देखने को मिले, लेकिन फिलहाल तो कोई क्लियर हमें सिग्नल नहीं दिखाई दे रहा है। बॉलिंजर बैंड के बारे में भी जान लेते हैं। बॉलिंजर बैंड के मीडियन को ये छोड़ने को तैयार ही नहीं हो रहा है। आप देख सकते हैं मीडियन के आसपास ये बार बार सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दे रहा है, ऊपर जाता है, रेजिस्टेंस फेस करता है अपने अपर बैंड के आसपास, लेकिन वापस मीडियन पर सपोर्ट लेने के बाद ऊपर जाता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर बात करें इसके अपर बैंड के बारे में तो कैलकुलेट होकर आता है 2483, मीडियन जो है वो है 2248, उसी के आसपास सपोर्ट लेने के बाद हमें तेजी देखने को मिली है। अगर बात करें इसके लोअर बैंड के बारे में तो लोअर बैंड कैलकुलेट होकर आता है टू थाउजेंड रुपीज़। अब मैं पिवट पॉइंट्स भी आपको बताना चाहूँगा। जो पिवट लेवल निकल कर आता है वो है 2228, इसी के आसपास हमें मीडियन भी दिखाई दिया था और इसी के आसपास इसने सपोर्ट लेकर तेजी भी दिखाई है। अगर रेजिस्टेंस की बात करें तो 2524 का रेजिस्टेंस ये फेस कर सकता है। उसके आगे का जो रेजिस्टेंस है वो है 2687। नीचे सपोर्ट्स के बारे में बात करें तो 2065 का सपोर्ट यहाँ पर दिखाई देता है, जो कि लोअर बैंड के आसपास ही है। अगर बात करें इसके नीचे के और सपोर्ट्स की तो 1770 का सपोर्ट भी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट दिखाई दे सकता है। अगर बात करें ऑल टाइम चार्ट के बारे में, जहां पर एक कैंडल वन मंथ को रिप्रेजेंट करेगी, जिससे हमें पता चलेगा कि कैसी सिचुएशन वहां पर बनती हुई दिखाई दे रही है। तो आप देख सकते हैं कि हम लोग ऑल टाइम चार्ट पर आ चुके हैं, जहां पर हमें पता चलता है कि over the past few years इसने हमें अच्छे खासे पैसे बनाकर दिए थे। 4000 के आसपास ये स्टॉक पहुंच चुका था, लेकिन उसके बाद ऑटो सेक्टर में हमें मंदी देखने को मिली और स्टॉक वापस नीचे आता हुआ दिखाई दे रहा है। तो आप देख सकते हैं अच्छी खासी तेजी इसने दिखाई थी, लेकिन 2018 के बाद हमें ओवरऑल ऑटो इंडस्ट्री के कौन से भी स्टॉक में हमें गिरावट देखने को मिली ही है। अब देख सकते हैं 2018 के बाद इसने जो गिरावट शुरू की है वो अभी तक रुकी हुई दिखाई नहीं दे रही है। 1500 के आसपास इसने सपोर्ट लिया है। हाल ही में इसने अपने 200 मंथ्स के ईएमए के ऊपर क्लोजिंग दे दी है। 200 मंथ्स के ईएमए के ऊपर ही अपनी ट्रेड करता हुआ दिखाई देता है। तो अब बात करते हैं इसमें पोजीशंस के बारे में। अगर आपने बहुत ही ज़्यादा ऊपर पोजीशन लेकर रखी है तो मेरा मानना है इसे आप होल्ड कर सकते हैं। अभी स्टॉक में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऑटो इंडस्ट्री स्लो चल रही है, इसकी वजह से हमें गिरावट देखने को मिली है। बहुत ही ज़्यादा ऊपर आपने पोजीशन ली है, अगर आप लॉस में चल रहे हैं तो मेरा मानना यही रहेगा कि आप होल्ड कर सकते हैं और अच्छे प्राइस पर इसमें आप क्वांटिटी को ऐड भी कर सकते हैं। अगर बात करें इसमें आपने पहले पोजीशन लिया, अभी आप प्रॉफिट में चल रहे हैं, अगर शॉर्ट टर्म के लिए लिया है तो आप इसमें से एग्जिट करके प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, लेकिन अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए लिया है तो आप इसे कंटिन्यू होल्डिंग कर सकते हैं क्योंकि स्टॉक अच्छा है। अगर बात करें फ्रेश बाय के बारे में तो फ्रेश बाय के हमने लेवल्स जो देखे मेरा मानना है 2000 का लेवल काफ़ी अच्छा रहेगा वहाँ पर बाइंग करने के लिए, क्योंकि पिवट लेवल पर भी वो एक सपोर्ट बनकर आता था और बॉलिंजर बैंड का लोअर बैंड है वो भी एक अच्छा है। लेकिन पेशेंट इन्वेस्टर अगर आप हैं, पेशेंटली इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो मेरा मानना है कि 1750 से पहले इन्वेस्ट मत कीजिए, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पर इसने एक सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दिया था। अगर मार्केट्स में गिरावट आती है, जो कि मेरा मानना है आ भी सकती है, क्योंकि मार्केट्स काफ़ी ऊपर निकल चुकी है, तो इसमें भी करेक्शन आएंगे। उन्हीं स्टॉक्स में सबसे पहले करेक्शन आएगा जहाँ पर ज़्यादा तेज़ी देखने को मिली है। तो अब आपको पता ही होगा कि सिर्फ hero motocorp में नहीं, ओवरऑल ऑटो इंडस्ट्री में काफ़ी ज़्यादा तेज़ी देखने को मिली है, जबकि हमें सेल्स में जीरो सेल्स देखने को मिले थे मार्च के महीने में, अप्रैल के महीने में। तो मेरा मानना है कि हमें थोड़ा सा अलर्ट होना चाहिए। ऐसा हो सकता है कि ये वापस इसमें थोड़ी सी नीचे गिरावट देखने को मिले, इसलिए मेरा मानना है कि अगर आप पेशेंट इन्वेस्टर हैं, आराम से इन्वेस्ट करना चाहते हैं, वैल्यू investing करना चाहते हैं, तो मेरा मानना है 1750 का जो लेवल है उसके लेवल पर से आप इसमें बाय ऑन डिप्स की स्ट्रैटेजी अपना सकते हैं। लेकिन अगर आप थोड़े एग्रेसिव इन्वेस्टर हैं, थोड़ा जल्दी इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो 2000 का लेवल मुझे काफ़ी अच्छा सपोर्ट दिखाई देता है शॉर्ट टर्म के लिए। तो अगर वहाँ पर ये स्टॉक आता है तो वहाँ से आप इसमें पोजीशन बना सकते हैं। तो मेरा मानना है इसमें आप पोजीशन बनाने के बारे में सोचिए, क्योंकि जो सिचुएशन अभी बनती हुई दिखाई दे रही है कोविड नाइन्टीन की वजह से ऐसी सिचुएशन बन गई है कि सोशल डिस्टेंसिंग को फॉलो करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो गया है। आपको पता है कि कोविड नाइन्टीन की वजह से बहुत लोग कैब सर्विसेज को यूज़ करते थे, लेकिन अभी ऐसी सिचुएशन बन गई है कि सब लोग दूसरों की गाड़ी में बैठने से डरेंगे। इसलिए मेरा मानना है कि सब लोग तो फोर व्हीलर अफोर्ड नहीं कर सकते, इसलिए टू व्हीलर के सेल्स में अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल सकती है। इसलिए hero motocorp और बजाज ऑटो दोनों फोकस में रहेंगे, तो इसे अपने वॉच लिस्ट पे बनाए रखिए। अभी नहीं तो अगर गिरावट बनती है तो तभी इसमें पोजीशन बनाने के बारे में सोच सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.